Hello student, good evening. आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था kirchhoff Current law के बारे में। आज हम लोग पढ़ेंगे kirchhoff voltage law. किरचॉफ के दो नियम होते हैं, kirchhoff Current law और kirchhoff voltage law. तो ये आज का kirchhoff voltage law हम लोग पढ़ेंगे। इससे पहले हम लोग जो पीछे पढ़ चुके हैं kirchhoff Current law, उसको थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं। हमने आपको बताया था कि kirchhoff Current law में इसके दो नियम, तो पहला होता है KCL, शॉर्टकट में इसको KCL बोलते हैं। इसका होता है Kirchhoff, Kirchhoff current law, Kirchhoff current law. और दूसरा होता है आपका KVL, Kirchhoff, Kirchhoff voltage, Kirchhoff voltage law. तो KVL हमको पढ़ना है। KCL में हमने बताया था कि ये नियम करंट के लिए होता है कि किसी भी जंक्शन पर मिलने वाली सभी धाराओं का बीजगणितीय योग शून्य के बराबर होता है। किसी भी जंक्शन पर मिलने वाली सभी धाराओं का बीजगणित योग किसके बराबर होता है? शून्य, शून्य के बराबर होता है। तो ये आपका होता है KCL। ठीक है, आज का हमारा टॉपिक है kirchhoff voltage law. आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं Kirchhoff voltage law. Kirchhoff voltage law, इसका क्या नियम है कि किसी, किसी लूप के लिए, किसी लूप के लिए सभी विभवांतरों का बीजगणितीय योग शून्य होता है। किसी भी लूप के लिए सभी विभवांतरों का बीजगणितीय योग शून्य होता है, या हम लोग ये कह सकते हैं कि वोल्टेज ड्रॉप जो होगा वो शून्य के बराबर होगा। तो यहाँ पर किसी लूप के किसी, किसी, किसी लूप के सभी विभवांतरों, सभी विभवांतरों, सभी विभवांतरों का, सभी विभवांतरों का किसी लूप के लिए सभी विभवांतरों का बीजगणितीय, बीजगणितीय योग, बीजगणितीय योग शून्य होता है, योग शून्य होता है।
सबसे आसान डिफिनीशन है ये, किसी लूप के सभी विभवांतरों का बीजगणितीय योग शून्य होता है। अब इस सर्किट को देखने से पहले कुछ हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। यहाँ पर जैसे बहुत लोगों को पता होगा कि किसी भी सेल के लिए या बैटरी से जब धारा प्रवाहित होता है तो वो पॉजिटिव से निगेटिव टर्मिनल की तरफ होता है, मतलब धारा का प्रवाह धनात्मक सिरे से ऋणात्मक सिरे की ओर होता है, ठीक है। और यहाँ पर हमको क्या ध्यान देना है कि जब भी हम KVL लगाएंगे तो यदि धारा की दिशा में हो, धारा की, धारा की दिशा में होगा, धारा की दिशा में होगा तो क्या करंट का मान लेना है हमको, माइनस। और धारा के विपरीत होगा, धारा के विपरीत होगा तो हमको मान लेना है प्लस। इसका मतलब क्या है, जब अभी हम सर्किट बताएंगे आपको तो समझ जाएंगे। धारा की दिशा में माइनस लेना है और धारा के विपरीत दिशा में प्लस लेना है। अब कैसे पता चलेगा कि धारा के दिशा में है कि धारा के विपरीत दिशा में है? तो यहाँ पर आप जानते हैं कि पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ धारा का प्रवाह होता है, पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ धारा का प्रवाह होता है। इसका मतलब कि धारा का प्रवाह यदि पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ हो रहा है, और अगर हम मान लें कि नहीं धारा का प्रवाह निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होगा, जबकि होता नहीं है, लेकिन हमने माना कि यदि निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होता है तो आप समझ जाएंगे कि जब धारा का प्रवाह हमेशा पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ हो, होता है तो हम निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ मान, मान रहे हैं, इसके मतलब जो एक्चुअल आपका करंट है उसके विपरीत मान रहे हैं, एक्चुअल करंट के विपरीत मान रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, आई माइनस लेंगे, धारा के विपरीत होगा तो क्या होगा, माइनस लेंगे, अरे सॉरी धारा की दिशा में होगा तो क्या लेंगे, माइनस लेंगे। और अगर धारा के विपरीत दिशा में होगा तो क्या लेना है, प्लस, ये ध्यान रखना है। जैसे मान लीजिए कि ये धारा की दिशा है, करंट की दिशा है, और इसके ठीक विपरीत हमने मान लिया कि ये सेल हो गया और यहाँ पर हमने प्रतिरोध लगा दिया, ये प्लस हो गया माइनस हो गया, तो प्लस से माइनस की ओर करंट का प्रवाह होगा। लेकिन हमने माना कि नहीं, हम करंट का प्रवाह माइनस से प्लस की ओर कराएंगे, तो जो एक्चुअल आपका करंट है उसकी तो दिशा से ये विपरीत हो रहा है, तो जब धारा के विपरीत होगा तो क्या लेंगे हम लोग, प्लस। यदि, यदि आप प्लस माइनस, और ये करंट की दिशा है और हम करंट की ही दिशा में ले रहे हैं, करंट की ही दिशा में ले रहे हैं, तो वहाँ पर हमको क्या लेना है, करंट को, करंट को माइनस, करंट को क्या लेना है, माइनस। आइए हम लोग जब सर्किट हल करेंगे तो आप समझ जाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या ध्यान देना है, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जब भी धारा की दिशा में होगा तो माइनस लेना है और धारा के विपरीत दिशा में होगा तो हमको क्या लेना है, प्लस लेना है। इसी से हम लोग ओम के नियम को भी देख लेंगे। जैसे यहाँ पर हम लिख दे रहे हैं कि धारा, धारा की दिशा में, धारा की दिशा में करंट क्या लेना है, माइनस आई, और धारा के, धारा के विपरीत, धारा के विपरीत दिशा में क्या लेंगे हम, प्लस आई। करंट क्या लेना है, प्लस। ये आपको, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। अब आइए हम लोग सर्किट देखते हैं। देखिए, किसी लूप के सभी विभवांतरों का बीजगणित योग शून्य होता है, शून्य के बराबर होता है, शून्य के, सॉरी, शून्य के बराबर होता है, शून्य के बराबर होता है या शून्य होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मान लीजिए कि सिग्मा आई आर बराबर किसके इक्वल होगा, जीरो के इक्वल। आई आर का मतलब क्या है, क्योंकि आप ओम का नियम जानते हैं कि ओम के नियमानुसार वी बराबर क्या होता है, आई आर. आई आर मतलब आई आर किसके बराबर होता है, वी, और वी को हम लोग जानते हैं क्या है, वोल्टेज ड्रॉप, किसके क्रॉस, प्रतिरोध के क्रॉस, ठीक है। तो यहाँ पर आई आर लिखते हैं, मतलब सभी विभवों का, विभवांतरों का बीजगणित क्या होगा, शून्य के बराबर, ठीक है। आइए हम लोग देखते हैं सर्किट। मान लीजिए कि यहाँ पर दो प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जुड़े हैं और इनको जोड़ा गया है वी वोल्ट से, वी वोल्ट से, ये प्लस होगा, ये माइनस होगा। यह प्रतिरोध आपका आर वन है और यह प्रतिरोध आपका आर टू है। यहाँ से करंट प्रवाहित हो रहा है आई, ठीक है। तो हम जानते हैं कि करंट का प्रवाह प्लस से निगेटिव की तरफ होता है और हम लोग मान लेते हैं कि करंट का प्रवाह धारा की दिशा ऐसे ही चल रहा है। तो ये तो धारा की दिशा में हुआ ना, क्योंकि प्लस से माइनस की ओर चलता ही है, हमने धारा भी माना है प्लस से माइनस की ओर, तो हमको क्या लेना है, धारा की दिशा में क्या लेना है, माइनस आई। अब कैसे लेंगे, ध्यान से सुनिए। अगर आप किसी भी पॉइंट से स्टार्ट कीजिए, मान लीजिए हम इस पॉइंट से स्टार्ट करते हैं, ये पॉइंट से, ए पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। अब हम जानते हैं कि आई आर का गुणनफल वी के बराबर होता है और हमको विभवांतरों का योग निकालना है KVL के अनुसार। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, यदि आपको इसमें कंफ्यूजन है तो आप मान लीजिए कि यहाँ से, यहाँ से हम इस वायर के थ्रू चल रहे हैं और जैसे ही आई इस करंट के इस प्रतिरोध में इंटर करेगा तो यहाँ पर क्या होगा, आई और गुणे आर वन, लेकिन आई को हमने क्या लेना है, धारा की दिशा में है तो क्या लेंगे, माइनस, ठीक है, ये हो गया, फिर प्लस, अब आई आर टू में इंटर करेगा तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस आई गुणे आर टू, ठीक है, आर टू प्लस। अब ये जो पॉइंट है ये तो आपका are to तक आ गया, फिर यहाँ से होते हुए यहाँ पर आ गया, ठीक। अब यहाँ देखिए, जैसे ही मान लीजिए कि इस निगेटिव वाले पॉइंट पे आते हैं, या आप सपोज that मानिए कि यदि आप आकर के बैठ जाएं इस पर, तो आपको क्या दिखेगा, प्लस वाला टर्मिनल दिखेगा। तो यहाँ पर क्या लेना है, प्लस वी इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो। अब इसको हल कर लेते हैं तो क्या होगा, minus I R one minus plus minus minus I R two plus क्या हो जाएगा, वी इक्वल टू जीरो। अब यहाँ से माइनस आई कॉमन है तो क्या हो जाएगा, यहाँ से R one plus R two plus V equal to zero. और यहाँ से वी का मान निकालेंगे तो पक्षांतर करेंगे इसको तो क्या हो जाएगा, minus I sorry plus I R one plus R two. तो आपका तो विभवांतर का योग मेन यही है, क्योंकि V1 में आर वन के अक्रॉस क्या होगा voltage drop, I R one, R two के अक्रॉस क्या है I R to, और प्लस वी बराबर जीरो। यहाँ से वी का मान निकालेंगे तो प्लस आई और ब्रैकेट में R one plus R two. और यहाँ से देखिए करंट का मान निकालेंगे, सपोज that अगर करंट का मान निकालते हैं तो वी अपान में क्या होगा, R one upon R one plus R two, V upon में क्या होगा, R one plus R two. तो खैर हमको करंट निकालना नहीं है, हमको तो KVL देखना था, तो यहाँ पर क्या होगा, minus I R one minus I R two और plus V equal to zero. ठीक है, यदि आप इससे भी नहीं समझ पाते हैं तो हम लोग सेकेंड मेथड देख लेते हैं, आपको जो उचित लगेगा आप उसको कर सकते हैं। अब एक से ये सेकेंड मेथड बताने से पहले आपको बताना चाहते हैं कि जैसे आप सीरीज सर्किट हल करते हैं प्रतिरोध के लिए, अगर आपसे करंट का मान पूछा जाता है तो आप क्या निकालते हैं, टोटल रेजिस्टेंस, तो लिखते हैं टोटल रेजिस्टेंस। ये मान लीजिए कि रफ कार्य है, ध्यान से सुनिए। अब इस सर्किट के लिए आप करंट का मान निकालेंगे तो क्या करते हैं, टोटल रेजिस्टेंस निकालते हैं। टोटल रेजिस्टेंस किसमें जुड़ा है, रेजिस्टेंस श्रेणी क्रम में। तो श्रेणी क्रम में कुल प्रतिरोध का मान कितना है, आर टी बराबर R one plus R two, कुल प्रतिरोध हो गया। क्या पूछा है आपसे, करंट का मान। तो ओम के नियम अनुसार क्या होता है, वी बराबर I R, V equal to I R. तो आई का मान निकालेंगे तो वी अपान में क्या होगा, आर. वी और टोटल करंट कितना निकाले हैं, R one plus R two. तो ये बताइए इस फार्मूले में और इसमें कोई डिफरेंट है क्या? फर्क बस इतना है कि ये KVL के थ्रू निकाला गया है और ये सिंपल आप जो सवाल लगाते हैं उससे हम लोग लगाए हैं, तो दोनों सही है। लेकिन यहाँ पर KVL का मतलब समझ गए कि किसी भी विद्युत परिपथ में सभी विभवांतरों का बीजगणितीय, सभी विभवांतरों का बीजगणितीय योग शून्य होता है, ठीक है। और आप इसी के थ्रू सेम यही आपका V बराबर I I R one plus R two, या हम इसको ये लिख सकते हैं जैसे यहाँ पर पक्षांतर किए रहते तो V बराबर क्या होगा, I R one plus I R two. और आप धारा के विपरीत दिशा में मान करके लगाएंगे तब भी वही आएगा। देख लीजिए इसमें क्या है, धारा के विपरीत मानने का मतलब कि हमने तो पहले तो हम इसमें प्लस माने थे, क्यों, क्योंकि इसमें तो हम लोग धारा के दिशा में माने थे। अब हमको क्या मानना है, अब हम मानेंगे कि यहाँ पर धारा की दिशा में नहीं, हम धारा के विपरीत चलेंगे, क्योंकि धारा क्या है, धारा तो ये ऊपर की ओर जाएगा ही, क्योंकि इसमें प्लस से माइनस की ओर धारा का प्रवाह होता है, ये कभी बदल नहीं सकता। लेकिन हमने क्या किया कि हमने माना कि नहीं, हम धारा का प्रवाह निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ हम चलेंगे, निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ चलेंगे। अब मान लीजिए इस पॉइंट को कैंसिल कीजिए और आप स्टार्ट कीजिए इस पॉइंट से। आप यहाँ से भी स्टार्ट करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको समझने के लिए बता रहे हैं। मान लीजिए आपने ए पॉइंट से स्टार्ट किया, ठीक है। अब देखिए क्या होता है, ए पॉइंट से हमने चला और क्या हुआ, धारा के विपरीत दिशा में क्या लेना है, प्लस लेना है, तो ठीक है। मान लीजिए इस सड़क पर आप चल रहे हैं, ये आपके लिए क्या है, टेढ़ा मेढ़ा सड़क, और आपको आना है किस पॉइंट पे, ए पॉइंट पे। अब देखिए क्या करना है, धारा के विपरीत दिशा में है, क्योंकि धारा आपका हमने माना है ऐसे, और धारा आप जानते हैं कि प्लस से माइनस की ओर होता है, तो धारा के विपरीत दिशा में हुआ ना, धारा चला रहे हैं ऐसे और हमने माना ऐसे, तो ये धारा विपरीत दिशा में हुआ। कैसे लेना देखिए, ये किसमें प्रवेश करेगा, are to में। किसमें प्रवेश करेगा, are to में। तो are to को हम लोग, हमने माना है कि धारा को क्या लेना है, प्लस आई गुणे are two plus, ठीक है।
आई टू आर वन में आई प्रवेश करेगा तो क्या होगा, आई प्रवेश करेगा तो क्या होगा यहाँ पर प्लस आई गुणे आर वन, क्योंकि धारा के विपरीत दिशा में प्लस लेना है। अब आगे देखिए प्लस, अब यहाँ देखिए जैसे ही हम आगे बढ़ते जाएँगे और इस टर्मिनल पे आएँगे प्लस वाले पे, ये हम चल करके आ गए किस बिंदु पर, यहाँ पर, और इस पुल पर बैठे हम लोग देख रहे हैं तो यहाँ से बैठ करके देखेंगे प्लस वाले से तो हमको क्या दिखेगा, माइनस। तो हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पर, माइनस वी इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो। अब ये हो गया I R R two plus I R one और ये minus V equal to zero. यहाँ पर क्रम से लिख दे रहे हैं I R one plus I R two, अब वी को पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा वी। बताइए इसमें और इस फार्मूले में क्या डिफरेंट है, दोनों सेम है, दोनों क्या है, सेम है। यदि आप ओम के नियम, ओम का नियम क्या होता है, ओम का नियम को अगर इससे देखना चाहते हैं तो भी सॉल्व हो जाएगा। देख लीजिए यहाँ पर, जैसे मान लीजिए कि ओम का नियम, ओम्स लॉ आप पढ़े हैं, अभी आपको याद रखना है कि अभी हम सेकेंड इसका मतलब इसी का अथवा करके इसे भी आसान हम बता देंगे कि विभवांतरों का योग का मतलब क्या है। अब मान लीजिए यहाँ पर ओम्स लॉ क्या होता है कि किसी भी परिपथ में प्रवाहित विद्युत धारा सप्लाई वोल्टेज के समानुपाती होता है, तो आप लोग लिखते हैं V proportional I, V equal to R को कांस्टेंट मानते हैं तो V बराबर आई आर लिखते हैं। शॉर्टकट मेथड समझिए, V बराबर क्या होता है I R. KVL से हम लोग V बराबर आई आर निकालते हैं, KVL से हम V बराबर आई आर देखिए कैसे निकालते हैं, और आप धारा का विपरीत और उसी के डायरेक्शन में दोनों करके देख लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पर अगर ओम के नियम का, ओम के नियम के वी बराबर आई आर निकालना है तो KVL के अनुसार देख लेते हैं। देखिए ये प्रतिरोध हो गया आर, इसको हमने जोड़ दिया है वोल्टेज वी से, प्लस माइनस, धारा हमेशा प्लस से माइनस की ओर चलेगा, इसमें कोई सूचना ही नहीं है। अब आगे क्या होगा कि हमने ये बताया कि यदि हम धारा की दिशा में चलते हैं तो करंट को हम निगेटिव लेंगे, धारा को क्या लेना है, निगेटिव लेना है, तो यहाँ से हमने करंट की दिशा में चलेंगे। अब मान लीजिए यह आपका पॉइंट है ए, और यहाँ से हमने चल दिया। अब होगा क्या आपका, कि ए पॉइंट से चलेंगे तो करंट आई आर में इंटर करेगा, तो क्या हो जाएगा, धारा की दिशा में है, धारा की दिशा में है तो क्या लेना है, निगेटिव लेना है। धारा की दिशा में आई गुणे क्या हो जाएगा, आर, ये हो गया प्लस वी, वी। अब मान लीजिए कि यहाँ से घूम करके हम इस पॉइंट पे आए, यहाँ आए, यहाँ, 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 यहाँ आ गए, कहाँ पर, निगेटिव पर। अब जैसे ही हम यहाँ पर बैठ करके देखेंगे तो हमको क्या दिखेगा, प्लस, तो ये क्या हो जाएगा, प्लस वी इक्वल टू किसके बराबर होगा, जीरो। अब यहाँ से हो जाएगा minus I R plus V equal to zero. अब माइनस आई आर को पक्षांतर करेंगे तो वी और आई आर क्या हो जाएगा, ये प्लस आई आर. तो सेम ये ओम के नियम की तरह आ गया वी बराबर आई आर. ठीक, यदि मान लें कि हम विपरीत लेकर के चलेंगे, मान लीजिए, मान लीजिए कि हमने धारा के विपरीत माना है, ये आपका प्लस माइनस, ये तो आप जानते हैं, ये आर हो गया, ये आप जानते हैं कि करंट का प्रवाह प्लस से माइनस की ओर होता है, लेकिन हमने क्या माना, हमने माना कि नहीं, हम धारा इसके विपरीत चलाएंगे, तो धारा की दिशा तो एक्चुअल आपका प्लस से माइनस की ओर होगा, लेकिन हमने माना माइनस से प्लस की ओर। मान लीजिए यहाँ पर पॉइंट ए लगाइए, KVL, KVL लगाइए, देखिए वही चीज आएगा। आई से चलेंगे आर में इंटर करेगा, धारा के विपरीत दिशा में, अभी ऊपर बताए हैं, धारा के विपरीत दिशा में क्या लेना है, धारा के विपरीत दिशा में प्लस। ठीक है, याद रखिएगा, इसको नोट कर लीजिएगा। धारा के दिशा में माइनस लेना है करंट को, धारा के विपरीत दिशा में प्लस। यहाँ से चलेंगे, आर में इंटर करेगा, प्लस आई गुणे आर प्लस। अब देखिए यहाँ पर आ गए हम, फिर यहाँ पर आ गए, और जैसे ही हम प्लस वाले पर आएंगे, प्लस वाले पर आएंगे तो प्लस के बाद हमको क्या दिखेगा, ये माइनस टर्मिनल, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर minus V equal to zero. अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, I R minus V equal to zero, I R, अब माइनस वी को पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस वी, तो इसको V equal to I R लिख सकते हैं, तो सेम वही फार्मूला आएगा। तो यहाँ से ध्यान दे लीजिए कि धारा के विपरीत दिशा में अगर हम लेंगे तो करंट को माइनस लेना है, और धारा के विपरीत दिशा में चलेंगे तो करंट को प्लस लेना है। जिसको ये नियम, ये चीज़ ना समझ में आया हो, विभवांतरों का योग, सपोज दैट ये V बराबर I R, V voltage drop होता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो अथवा करके बताना था उसका, मान लीजिए कि हम यहाँ पे सर्किट ड्रॉ करते हैं, यहाँ पर ये हमने सर्किट ड्रॉ कर दिया, ध्यान से सुनिए।
ठीक, यहाँ पर मान लेते हैं ए बी सी डी, ठीक है, ये आपका प्रतिरोध आर वन, ये प्रतिरोध होगा आर टू, ये प्रतिरोध होगा आर थ्री और ये प्रतिरोध क्या होगा आर फोर। अब इन सर्किट में हमको विभवांतर का योग ज्ञात करना है। ये क्या है आपका लूप, लूप भी बोलते हैं इसको। विभवांतर का योग ज्ञात करना है तो क्या करेंगे हम, एक पॉइंट से मान लीजिए ए से, ए से, अब इसमें तो हम करंट दर्शाए ही नहीं है तो हम कैसे लिखेंगे सुन लीजिए। इसके क्रॉस वोल्टेज, इस प्रतिरोध के क्रॉस वोल्टेज आर वन के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप क्या होगा वी ए बी, इसके, इसके क्रॉस क्या वोल्टेज ड्रॉप होगा V B C, V C के बीच में है, और इसके क्रॉस क्या वोल्टेज होगा वी सी डी, और इसके क्रॉस वोल्टेज क्या होगा V A D, A D या डी ए, ठीक है, ए डी, ए डी या डी ए। अब यहाँ पर KVL लगाएंगे, KVL तो सभी विभवांतरों का बीजगणितीय योग शून्य के बराबर होता है, तो यहाँ पर क्या होगा V A B plus V B C plus V C D plus और डी वी डी ए या ए डी इक्वल टू किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर। क्या होगा, जीरो के बराबर। अच्छा चलिए ठीक है, ये तो आपका मान लीजिए KVL आ गया। अगर इसमें हम थोड़ा सा मान लें कि इसमें करंट अगर आई प्रवाहित हो रहा हो तो ए से लेकर के डी तक आने में तो धारा का बंटवारा नहीं होगा, मतलब यहाँ आई होगा तो यहाँ भी आई होगा, यहाँ भी आई होगा, यहाँ भी आई होगा और फिर पुनः उसी पॉइंट पे आ जाएंगे। लेकिन सपोज दैट बैटरी जोड़े ही नहीं है तो धारा प्रवाहित कहाँ से होगा। लेकिन मान लीजिए कि अगर धारा प्रवाहित हो रहा हो तो वी ए बी के जब अक्रॉस वोल्टेज निकालेंगे तो क्या होगा I R one, V B C के क्रॉस निकालेंगे तो क्या होगा आई आर टू, और आर थ्री के क्रॉस निकालेंगे तो क्या होगा आई आर थ्री, प्लस होगा माइनस होगा अभी कुछ डिसाइड नहीं है। और यहाँ पर क्या होगा आई आर फोर, क्योंकि बैटरी जोड़े रहते तब ना देखते हैं कि हमको प्लस चलना है कि माइनस चलना है, ठीक है। तो ये बेसिकली आपका वोल्टेज ड्रॉप होता है V A B, V B C, V C D और वी ए डी या डी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, सभी विभवांतरों का बीजगणितीय योग शून्य के बराबर होता है, ठीक है। अब इसके आधार पर अगले वीडियो में हम लोग न्यूमेरिकल हल करेंगे, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट जरूर करें।
किसी लूप के, किसी भी लूप के सभी विभवांतरों का बीजगणितीय योग शून्य के बराबर होता है या शून्य होता है, ठीक है। सबसे आसान डेफिनेशन है, इसको याद रख लीजिए और ये परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। और आप इस नियम से वोल्टेज, विभवांतर, करंट आप निकाल सकते हैं। जैसे हम लोग इसके बारे में आपको बताया कि यहाँ से करंट, आपको इसमें इम्पोर्टेंट ये ध्यान देना है कि धारा की दिशा में हमेशा माइनस याद रखिए और धारा के विपरीत दिशा में क्या लेना है, प्लस। बाकी जो भी आपका होगा आप वीडियो को देख लीजिए, न समझ में आए कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है। धन्यवाद।